Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. आज हम एमपी सब इंजीनियरिंग के लिए पार्ट नंबर थर्ड डिस्कस करने वाले हैं प्रीवियस ईयर का। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो देखिए, सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या बोल रहा है, when brick is cut into two halves longitudinally then one part is called. आपकी जो ब्रिक होती है उसको आप दो हाफ में काट देते हैं, वो भी लेंथ वाइज, तो वन पार्ट जो होता है उसको आप किस नाम से जानते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो उसको आप क्वीन क्लोजर के नाम से जानते हैं। जैसे कि ये ब्रिक है, सभी को पता है कि भाई लेंथ वाइज आप दो हिस्से करेंगे तो उसको हम क्वीन क्लोजर ही बोलेंगे। नेक्स्ट देखिए, a rectangular channel section is most economical when depth of flow and bottom width is in the ratio of. क्या रेशियो होता है उसका? तो उसका जो रेशियो होता है वो वन रेशियो टू होता है। वन रेशियो टू यानी कि ऑप्शन सी हमारा पास यहाँ पे दिया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसका ये मीनिंग होता है वन रेशियो टू का कि भाई उसकी जो गहराई होती है, डेप्थ जो होती है, वो उसकी जो चौड़ाई होती है उसके आधी होती है, हाफ होती है। ये पॉइंट भी आप याद रखिए। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, what will be the minimum size of fillet weld if the plate thickness is less than ten M M. Plate की थिकनेस जो है लेस देन टेन एम एम है तो मिनिमम साइज जो होता है फिलेट वेल्ड का वो कितना होता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पे मैं आपको पूरा ही बता देता हूँ कि भाई टेन एम एम के लिए कितना होता है। टेन के लिए जो मिनिमम साइज होता है फिलेट वेल्ड का वो तीन एम एम होता है। अगर आपके जो प्लेट की थिकनेस है वो दस से बीस है तो पाँच रहेगी साइज फिलेट वेल्ड का, और बीस से बत्तीस है तो उस केसेस में आपका छः रहता है, एंड बत्तीस से पचास के बीच में वैल्यू रहती है तो उसके लिए आठ प्लस टू होता है। सो ऑप्शन ये वाला पूछा है हमसे, तो थ्री एम एम ही हमारा आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, what is Poisson ratio for normal concrete of strength design and serviceability criteria respectively. What is the Poisson ratio of concrete? Normal concrete जो होता है उसका design strength and serviceability criteria जो होता है उसके लिए क्या होता है? तो उसके लिए पॉइंट पंद्रह एंड दो होता है। पॉइंट पंद्रह एंड यानी कि जो डिज़ाइन स्ट्रेंथ डिज़ाइन के लिए जो होता है वो पॉइंट पंद्रह होता है, एंड सर्विसिबिलिटी क्राइटेरिया जो होता है उसके लिए पॉइंट टू होता है। सो ऑप्शन सी आंसर बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what is the sum total of organic nitrogen and ammonium nitrogen called as. ये जीके के सेक्शन है, इसको मैं आपको होमवर्क के लिए क्वेश्चन देता हूँ, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में लिखिए कि इसका आंसर क्या होगा। मैं तो वैसे आपको बता ही सकता हूँ, लेकिन फिर भी आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जो है वो लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, what is the thickness of plastering provided for under side of RCC work. Under जो अंदर वाले काम होते हैं वहाँ पर आपको प्लास्टर करना है, तो प्लास्टर की जो थिकनेस होती है आरसीसी वर्क के लिए वो कितनी होनी चाहिए। वैसे जो जनरल केसेस होता है वो 12 एम एम ही होता है और ट्वेंटी एम एम से एक्सीड नहीं करनी चाहिए वैल्यू। लेकिन यहाँ पे अंडर साइड की बात कर रहे हैं तो अंडर साइड के लिए जो होता है वो सिक्स एम एम ही होता है। Six M M is the correct answer हो जाएगा। ये पॉइंट आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, what is the net quantity of plastering required for wall measuring 10.5 metre length and 12 metre width and 12 mm thick with an opening of 1.2 meter into 1 meter। ये इंटू है, एक्स नहीं मानेगा, ये मल्टीप्लाई का साइन दिया गया है यहाँ पर। तो क्या उसकी क्वांटिटी आएगी? भाई सभी को पता है कि प्लास्टर जो होता है उसको स्क्वायर मीटर में मेजर किया जाता है। यहाँ पे ऑप्शन में देख सकते हैं आप स्क्वायर मीटर ही दिया गया है। तो यहाँ पे हमें क्वांटिटी नहीं फाइंड आउट करनी है कि भाई हमारे पास सिक्स एम एम थिकनेस दी गई है, बारह दी है, बीस दी गई है, तो इसको आप भूल जाइए। हमारे पास डिमेंशन दी गई है, उसकी कितनी है, लेंथ कितनी है, विड्थ कितनी है, दस पॉइंट पाँच और मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व विड्थ दी गई है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे, हमें यहाँ पे बोल रहा है कि भाई विद एन ओपनिंग जो डिडक्शन हमें करनी है वो माइनस हम कर देंगे। एक पॉइंट टू इंटू वन ये हमें डिडक्शन करनी है। सबसे पहले इसको आप मल्टीप्लाई कीजिए, इसको भी मल्टीप्लाई कीजिए, दोनों को आप माइनस कर दीजिए। हमारे पास जो आंसर आना चाहिए वो ये वाला आना चाहिए, एक सौ चौबीस पॉइंट अस्सी, यहाँ पे पॉइंट रहेगा। ये हमारे पास स्क्वायर मीटर में आंसर जो है वो आ जाएगा। सो बी इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, what type of cross drainage work is provided when the canal runs below the drain with F S L of canal. यहाँ पे क्वेश्चन भी थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पे वेल रहेगा, ये जो है दिया गया है वेल, ये कैनाल है, यहाँ पर भी थोड़ा सा मिस्टेक है। Below the bed of the drain होगा यहाँ पे, बेड ऑफ द ड्रेन, जो बेड ये वाला होता है तो बेड ऑफ द ड्रेन, तो उसको हम किस नाम से जानते हैं, सुपर पैसेज के नाम से जानते हैं। इसकी डेफिनेशन दी गई है, आप इसको याद कर लीजिए, मैंने एक दो बार आपको बताई भी है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, for a cinema hall Number of W C required for female is, cinema hall जो होता है उसमें जो नंबर ऑफ डब्ल्यू सी जो आपको रिक्वायर्ड होती है फीमेल्स के लिए वो कितनी होनी चाहिए? तो सिनेमा हॉल के लिए जो मैक्सिमम होती है वो डब्ल्यू दो सौ डब्ल्यू सी आपको रिक्वायर्ड होती है, या वन टू परसेंट या फिर एक परसेंट होता है। सो ऑप्शन ए हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, for glazing clay product at water what temperature sodium chloride should be thrown into the. तीन ही ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं। तो कितना टेम्परेचर रहता है? एक हज़ार से तेरह सौ डिग्री सेल्सियस इतना टेम्परेचर जो रहता है। Glazing clay product at what temperature sodium chloride should be thrown into the kiln. यहाँ पे किलन भी होना चाहिए था। तो किलन में जो सोडियम क्लोराइड जो होता है वो डाला जाता है ग्लेजिंग क्ले प्रोडक्ट के लिए, वो एक हज़ार से तेरह सौ डिग्री सेल्सियस का रहता है। आज हम आपके लिए वीडियो जो है बहुत ही जल्दी जल्दी बना रहे हैं क्योंकि आज यहाँ पर लाइट का प्रॉब्लम है, तो मैंने पावर बैंक से कनेक्ट किया हुआ, तो पावर बैंक में भी उतनी चार्जिंग नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा आपको डिटेल में प्रोवाइड नहीं हो पा रहा है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि भाई लाइट जो है वो आपके लिए मिल सके, क्योंकि लाइट जो है एक दिन हो गया है कट लगे हुए। तो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, as per I R C maximum width of vehicle should be. Maximum जो विड्थ होती है व्हीकल की वो कितनी होती है? कॉमन क्वेश्चन है, ये पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, जो हमारी टॉप एक्सपेक्टेड की क्वेश्चन पैंतीस सौ की सीरीज रही थी उसमें। तो विड्थ जो होती है वो ये आंसर होता है टू पॉइंट फोर फोर, ये विड्थ होती है। लेंथ की अगर बात करेंगे तो दस पॉइंट साठ मीटर होती है। हाइट की अगर बात करेंगे तो थ्री पॉइंट एट जीरो होती है हाइट। ये तीनों चीज़ें कॉमन चीज़ें हैं, आपको पता होनी ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, एज पर हमारे इस I S code के अकॉर्डिंग, इस I S code को आप याद रखिए, specification how to calculate the gross diameter of bolt. Gross diameter जो होता है बोल्ट का आपको कैसे डिटरमाइन करना है। If the diameter of bolt is less than और equal to twenty five M M, less than और इक्वल टू twenty five M M, भाई लेस देन बोल रहा है तो लेस देन ट्वेंटी फाइव होता है तो उसमें हम नॉमिनल जो होता है डायमीटर उसमें वन पॉइंट फाइव एम एम जो होता है उसको भी ऐड कर देते हैं। तो twenty five plus one point five is equal to twenty six point five, ये हमारे पास ग्रोस डायमीटर बन जाता है। तो नॉमिनल डायमीटर प्लस ये हम ऐड कर देते हैं। सो ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगर ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा रहेगा, यहाँ पे लेस देन है इक्वल दिया गया है, अगर ग्रेटर देन होता है तो उस केसेस में हम टू ऐड करेंगे ग्रोस डायमीटर के लिए। कॉमन क्वेश्चन है, सभी को पता है। अगला क्वेश्चन देखिए, super built up area is defined as. Super built up area जो होता है उसको आप किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि भाई वो क्या होता है, उसमें उसमें क्या क्या शामिल होता है। कॉमन क्वेश्चन है ये। तो सुपर जो बिल्टअप एरिया जो होता है उस उसको उसमें जो सबमिशन होता है यानी कि Built up area and common area जो होता है इन दोनों का समेशन होता है, समेशन होगा। यहाँ पे समेशन की स्पेलिंग भी मिस्टेक है, S U double M A T I N होता है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following could be use for fixing the arbitrary direction. Arbitrary direction जो होती है उसको फिक्स करने के लिए आप इन चारों में से किसको यूज कर सकते हैं? तो आर्बिट्रेरी डायरेक्शन जो होती है उसको फिक्स करने के लिए आप टॉप ऑफ चिमनी जो होता है उस, उसका यूज करेंगे, क्योंकि ये जो होता है एक परमानेंट स्ट्रक्चर होता है, परमानेंट निर्माण करते हैं आप, इसलिए आप टॉप ऑफ चिमनी जो होता है उसको यूज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पर, which of the following is best instrument for measuring the velocity of steam flow. Velocity of the steam flow, which of the following the best instrument जो वेलोसिटी ऑफ फ्लो को मेजर कर सकता है। तो यहाँ पे स्टीम की बात कर रहा है भाई, स्टीम के लिए जो होता है, स्टीम जो होती है आपकी नदी, रिवर वगैरह जो होती है उसमें तो वो करते हैं आप करंट मीटर जो होता है उसका यूज करेंगे वेलोसिटी को मेजर करने के लिए। स्टीम की बात हो रही है, नदी की बात हो रही है यहाँ पे। सो ऑप्शन बी हमारा आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, which of the following test is used to determine the rate of wear of stone. Sorry, rate of wear नहीं, यहाँ पे वियर होना चाहिए था, wear, rate of the wear of the stone. तोड़ फोड़ के लिए आप एट्रिशन टेस्ट जो होता है उसका यूज करते हैं। ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following type of losses does not occur in the centrifugal pump. Centrifugal pump में जो आपको लॉसेस नहीं देखने को मिलता है वो कौन सा लॉसेस होता है? तो वो फ्रिक्शनल लॉसेस होता है। बाकी लीकेज लॉसेस आप, लीकेज लॉसेस आपको देखने को मिलता है, मैकेनिकल लॉसेस भी आपको देखने को मिलता है, एंड हाइड्रोलिक लॉसेस होता है वो भी आपको सेंट्रीफ्यूगल पंप में देखने को मिलेगा, लेकिन ये लॉसेस आपको नहीं देखने को मिलेगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, which of the following is not type of wearing. Wearing joints भी होना चाहिए, होना चाहिए था यहाँ पे। Which of the following is not type of wearing joints, कौन सा नहीं है वो?
तो वो स्कार्फिंग जॉइंट नहीं है। स्कार्फिंग की स्पेलिंग मिस्टेक है यहाँ पर, स्कार्फिंग जॉइंट, स्कार्फिंग जॉइंट नहीं है। तो जल्दी जल्दी से हमने पीडीएफ बनाई है, तो यहाँ पे बहुत सारी मिस्टेक जो आपको देखने को मिल रही है, लाइट्स की वजह से प्रॉब्लम आ रही है। शायद आज तो आ जाएगी लाइट्स, तो दिक्कत नहीं है। पावर बैंक में भी उतनी चार्जिंग तो नहीं होती है, लेकिन फिर भी दो तीन फ़ोन्स हैं तो चार्ज करने ही पड़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the one of the following component is responsible of quick setting of cement. कौन सा क्विक सेटिंग ऑफ सीमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्विक सेटिंग ऑफ सीमेंट के लिए कौन सा रिस्पॉन्सिबल होता है? तो वो होता है A L two O three, A L two O three, option D. ये जो होता है इसको आप एल्यूमिना के नाम से जानते हैं। एल्यूमिना के परसेंटेज की अगर आप बात करेंगे तो वो तीन से आठ परसेंट आपको देखने को मिलता है। अगर सीमेंट में तीन से आठ परसेंट होता है तो ये आप सीमेंट में आपको देता है बहुत ही शीघ्र जमने की क्षमता जो होती है वो प्रदान करता है। अगर ज़्यादा हो जाएगा तो ये सीमेंट को बहुत ही कमज़ोर बना देता है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, which one of the following filter will produce water of higher bacteriological quality. Higher bacteriological quality जो होता है कौन सा फिल्टर देता है? कॉमन क्वेश्चन नहीं है, तो वो देता है slow sand filter, slow sand filter. तो इसकी गहराई की अगर आप डेप्थ की बात करेंगे तो 2.5 से लेकर 3.5 मीटर इसकी डेप्थ होती है। ऑप्शन ए हमारा आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which estimate method is suitable for different thickness of walls and different level of foundation के लिए। Which estimate method is suitable for different thickness of walls and different level of foundation के लिए, तो वो होता है partly central line and partly cross wall method, ये सूटेबल होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, which method not fall under the category of displacement method. Not नहीं आता है भाई डिस्प्लेसमेंट मेथड की कैटेगरी में, कौन सा नहीं आता है? तो वो जो नहीं आता है वो कौन सा है? तो यहाँ पर जो नहीं आता है वो सी आंसर होगा, method of consistence deformation. Consistence deformation जो होती है ये फोर्स मेथड जो होता है उसकी कैटेगरी में आता है, डिस्प्लेसमेंट की कैटेगरी में नहीं आता है। बाकी तीन जो है डिस्प्लेसमेंट की कैटेगरी में आते हैं।
अगला और लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का, the main stabilising force for gravity dam is. Gravity dam जो होता है उसको स्टेबलाइज करने की जो मेन फोर्सेस होती है वो उसका सेल्फ वेट जो होता है डैम का वही होता है स्टेबल, स्टेबलेट के लिए, स्टेबल रखने के लिए सेल्फ वेट जो होता है वही स्टेबलाइजिंग फोर्स होती है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट एक्सपेक्टेड 23 क्वेश्चन एमपी सब इंजीनियरिंग के लिए, जो कि प्रीवियस 2018 में सितंबर में पूछे गए थे। वीडियो जो है बहुत ही शॉर्ट बनी है, एक्सप्लेनेशन भी बहुत कम हुआ है। सो अगले वीडियो में देखते हैं हम, मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ।